Hello friends, welcome to my YouTube channel technical R K. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इन्फिनिक्स हॉट एट mobile को किस तरह से आप update कर सकते हैं, वो भी ऑनलाइन। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा आपको अपना mobile किस तरह से update करना है। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको ये भी बता दूं, जैसे ही आप अपने mobile को update करते हैं तो वो पहले से ज़्यादा अच्छा वर्क करने लग जाता है। और जो भी लेटेस्ट ऐप्स आती है, जो भी लेटेस्ट एंड्रॉयड ऐप्स आती है तो दोस्तों वो उस mobile के अंदर और अच्छे से वर्क करती है। तो चलिए शुरू करते हैं।
हाँ तो दोस्तों हम आ चुके हैं हमारे mobile की स्क्रीन पर। अब मैं आपको बताता हूँ दोस्तों आपको अपना mobile किस तरह से update करना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको mobile सेटिंग के अंदर जाना है और mobile सेटिंग के अंदर जाने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ आना है। नीचे की तरफ दोस्तों आप सिस्टम वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करते हो आपको यहाँ पर आपका mobile वर्जन वगैरह, रैम सब कुछ यहाँ पर दिख जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो नीचे लिखा हुआ है सिस्टम update. तो दोस्तों यहीं पर आपको क्लिक करना है। जी हाँ दोस्तों, आपको सिंपल सा यहाँ पर क्लिक करना है। आपके mobile में जो भी नया update आता है सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन यहीं पर आती है। सिंपल सा आपको ऑनलाइन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं, आप यहाँ पर एम बी देख सकते हो कि कितने एम बी का update है। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर ये बोल रहा है कि आपका mobile पचास परसेंट से ज़्यादा चार्ज होना चाहिए तभी जाकर आप अपने mobile को update करें। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा mobile सत्तर परसेंट से भी ऊपर तक चार्ज है, तो मैं आपके सामने यहाँ पर update प्रोसेस स्टार्ट कर रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे ही आप अपने mobile के नेटवर्क से यहाँ पर इसको update शुरू करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों ये पाँच सौ एम बी तक का यहाँ पर सिस्टम इसमें डाउनलोड होगा। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ वेट कर लेते हैं, जैसे ही ये डाउनलोड होगा उसके अगले प्रोसेस में आपको दिखाता हूँ। हाँ तो दोस्तों यहाँ पर ये हमारे डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों नीचे ऑप्शन आ चुका है रीस्टार्ट now. तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर हमारे फ़ोन की बैटरी भी पचास परसेंट से ऊपर चार्ज है। साथ ही साथ यहाँ पर ऑप्शन आ चुका है रीस्टार्ट now का। सिंपल सा दोस्तों आपको रीस्टार्ट now वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। और इसके साथ साथ दोस्तों आप इसमें देख सकते हो यहाँ पर आपको गाइडलाइंस दी गई है कि आपके mobile में क्या क्या इम्प्रूवमेंट होगा इस update से। जैसे कि कोई अगर इसमें हैंग वगैरह की प्रॉब्लम आ रही हो या लेटेस्ट ऐप्स है जो कि इसमें सपोर्ट ना हो रही हो तो उन सभी के यहाँ पर डिटेल्स दे रखा है। और साथ ही साथ यहाँ पर बता रखा है कि इसमें जो भी जो भी इसमें प्रॉब्लम आ रही थी वो सब update के बाद यहाँ पर क्लीन हो जाएगी। तो दोस्तों सिंपल सा यहाँ पर रिस्टार्ट वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर आप क्लिक करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे आप री रिस्टार्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं आपका mobile पूरा का पूरा यहाँ पर रिस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर किसी भी तरह से आपके mobile का डेटा यहाँ पर डिलीट नहीं होगा। सिंपल सा आपको रिस्टार्ट वाले के ऊपर क्लिक करना है और जो भी mobile के अंदर ऐप्स है उन सभी को रिस्टार्ट mobile ऑटोमेटिकली करेगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर जैसे रिस्टार्ट का प्रोसेस चलता है तो mobile यहाँ पर कुछ देर के लिए स्विच अप होता है और ऑटोमेटिकली वो ऑन भी हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको किसी भी तरह से mobile को छेड़ना नहीं है, बस रिस्टार्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर कर छोड़ देना है। उसके बाद दोस्तों आपका mobile यहाँ पर कुछ प्रोसेस लेगा यहाँ पर लोडिंग के, और लोडिंग कंप्लीट होने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर हमारे mobile की लोडिंग अब कंप्लीट हो चुकी है। अब इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हमारा mobile ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा वक्त लग सकता है mobile को रिस्टार्ट होने में, और रिस्टार्ट होने के बाद पूरा mobile वापस से स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर किसी भी तरह की आपको कोई भी सेटिंग वगैरह यहाँ पर नहीं करनी है, सिर्फ रिस्टार्ट होने का यहाँ पर आपको वेट करना है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो हम कुछ देर के लिए यहाँ पर वेट कर लेते हैं। रिस्टार्ट में यहाँ पर थोड़ा टाइम लेता है mobile, दस से पंद्रह मिनट का। तो आपको दोस्तों सिंपल सा यहाँ पर वेट करना है और अपने mobile का दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है कि आपका mobile पचास परसेंट से कम ना हो, नहीं तो दोस्तों रीस्टार्ट होने में यहाँ पर आपके mobile में कई तरह की प्रॉब्लम्स आ सकती है। तो जहाँ तक हो जहाँ तक आपको पचास परसेंट से ऊपर होने के बाद ही अपने mobile को update प्रोसेस पे डालना है। तो दोस्तों अब यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ हमारा mobile यहाँ पर अब चालू हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो ऊपर की तरफ लिखा हुआ आ चुका है सिस्टम update यहाँ पर चल रहा है। दोस्तों यहाँ पर एक से दो मिनट का यहाँ पर ये update प्रोसेस रहेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमारा mobile अब पूरी तरह से update हो चुका है। तो दोस्तों मैं आपको एक बार फिर से ले जाकर दिखा देता हूँ हमारा mobile update हुआ या नहीं। सबसे पहले चलते हैं हम mobile सेटिंग में। Mobile सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों हमें जाना है सिस्टम पर, और इसके बाद दोस्तों हमें जाना है यहाँ पर सिस्टम अपडेट्स के ऊपर। सिंपल सा दोस्तों आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर फर्स्ट वाला जो ऑप्शन आपको दिख रहा है online update, तो दोस्तों आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पर हमारा mobile अभी पूरी तरह से update हो चुका है, किसी भी तरह का इसमें update प्रोसेस नहीं बचा हुआ। तो देख लीजिए दोस्तों इसमें हमारा mobile update हो चुका है और यहाँ पर टाइम और डेट आ चुकी है कि mobile लास्ट update प्रोसेस जो है वो कब आया था और कब हुआ था। तो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों हमारा mobile पूरी तरह से कम्प्लीटली update हो चुका है। अब दोस्तों जो भी लेटेस्ट ऐप्स वगैरह होंगी वो इसके अंदर अच्छे से वर्क करेगी, और अगर इसमें हैंग होने की प्रॉब्लम होगी तो वो भी यहाँ पर क्लीन हो जाती है।
I hope दोस्तों आपको इस वीडियो में सब कुछ अच्छे से समझने में आ गया होगा। अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप नीचे comment कर कर मुझसे पूछ सकते हैं, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ इस बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी सारी लेटेस्ट वीडियो आप लोगों को मिलती रहे। तब तक के लिए बाय बाय।